कंफ्यूजन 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 है ना, इस चीज़ को लेकर भी आपके मन में कंफ्यूजन है। तो गाइस जब तक ये कंफ्यूजन रहेगी तब तक आप अच्छी इंग्लिश नहीं बोल पाएंगे और न ही इंग्लिश को समझ पाएंगे अच्छे से। तो सारी कंफ्यूजन्स को जड़ से उखाड़ फेंकना है, इसलिए आपको जिस भी चीज़ में कंफ्यूजन हो मुझे लिख के बताएं, मैं उस पर पर्टिकुलर वीडियोस बना के आपके सारे डाउट्स को एक एक वीडियो में क्लियर कर दूंगी। तो गाइस जो ये है a an the आज का टॉपिक है और इन्हें कहा जाता है articles. तो articles कितने होते हैं? articles तीन होते हैं, ए, एन और द। ये नाउन के पहले यूज होते हैं, ठीक है, नाउन के पहले यूज होते हैं। और कंफ्यूजन ये है कि जो नाउन के बाद आता है तो हम क्या यूज करें, ए का यूज करें कि एन का यूज करें या फिर द का यूज करें। और यहीं पर कंफ्यूजन खत्म नहीं होती, कंफ्यूजन इस चीज में भी है कि इस द की प्रोनाउंसिएशन द है या फिर दी है। तो यहाँ भी कंफ्यूजन है। आपकी सारी कंफ्यूजन्स को इस वीडियो में क्लियर कर दूंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। Hey guys, my name is Kanchan and you are watching me on English connection. तो गाइज वन बाय वन समझते चलते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि ए और एन का क्या मतलब है। तो गाइज ए हो या एन हो, इसका मतलब होता है एक, ठीक है, एक। जब हम किसी चीज के पहले एक कह के बोलते हैं तो वहां ए या एन लगाना होता है। अब ए या एन में से क्या लगाना होता है इस चीज को समझिएगा। हम बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं कि एन हम वहां लगाते हैं जिस वर्ड की शुरुआत ए ई आई ओ यू से हो, ठीक है, ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तो अभी ध्यान दीजिएगा, अगर मैं बोलूं यूनिवर्सिटी तो इसके आगे क्या आना चाहिए, एन आना चाहिए क्योंकि ये इसमें है, लेकिन यूनिवर्सिटी के आगे ए आता है, अ यूनिवर्सिटी। ऐसा क्यों है? तो जो हम बचपन से पढ़ते आए हैं वो ये जो लेटर्स हैं ना, इन लेटर्स से मतलब नहीं है, इन लेटर्स वाले साउंड से मतलब है, ठीक है, ये साउंड से मतलब है। जब ये यूनिवर्सिटी में यू लगा तो यहाँ पे इसकी साउंड क्या आई, य की, यानी कि वाई की, य का साउंड आया है, ध्यान दीजिएगा, इसलिए इसके आगे ए लगा। अगर यहाँ पे अम्ब्रेला होता ठीक है, तो अम्ब्रेला में इस यू का साउंड अ है, यानी कि ए साउंड आ रहा है, तो यहाँ पे एन लगेगा, एन। तो साउंड से मतलब है, इन लेटर्स से मतलब नहीं है। अगर आपकी मातृभाषा हिंदी है तो आप एक सीधा सीधा बहुत ही आसान तरीका समझिए कि अगर क से लेके ज्ञ तक में से किसी भी अक्षर की आवाज आ रही है तो वहां पे ए का यूज होगा। क से लेकर ज्ञ तक की अगर आवाज है, साउंड आ रही है शुरुआत में, तो ए का यूज होगा। और अ से लेकर अह, इसमें से अगर किसी का साउंड आ रहा है शुरू में, तब वहां पर एन का यूज होगा। इस चीज को गाइज आप नोट कर लीजिए। क से लेकर ज्ञ जो कि व्यंजन कहलाता है, इंग्लिश में कॉन्सोनेंट बोलेंगे, तो उसके साथ अगर शुरुआत होती है उस साउंड के साथ, तब ए का यूज होगा, और अ से अह तक में से कोई साउंड है तब एन का यूज होगा। वही चीज यहाँ यूनिवर्सिटी के साथ हुई, वेदर यहाँ पे यू का यूज हुआ है लेकिन साउंड किसका आ रहा है, य का। य क्या है, क से लेके ज्ञ के बीच में आता है, व्यंजन है, इसलिए ए आया। और अम्ब्रेला में अ आया जो कि स्वर है, इसलिए एन का यूज हुआ। HOUR, our, आप सब इसमें कंफ्यूज होते हैं, ये H है, ठीक है, तो उस हिसाब से यहाँ पे क्या आना चाहिए, इस H के लिए हम एन का यूज तो नहीं, ए का यूज करते हैं, लेकिन आपने सुन ही रखा होगा एन आवर, तो उसके पीछे का रीजन यही है। साउंड क्या है, अ क्या है, ए साउंड है, वॉवल में है ना, हिंदी से देखें तो अ से अ के बीच है, इसलिए एन आवर होता है, अ आवर नहीं होता, एन आवर। तो जब भी साउंड A E I O U की आए या फिर हिंदी में समझे तो अ से अह के बीच में आए, तब आप यूज करेंगे एन का। और जब भी व्यंजन साउंड आता है, यानी कि इन A E I O U को छोड़ के जो भी लेटर्स हैं इंग्लिश में और हिंदी में समझे तो क से ज्ञ के बीच में, तब वहां पे ए का यूज होता है। तो कंफ्यूजन क्लियर आपके लिए ए और एन को लेके। हम कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो गाइज आप देखिए कि एप्पल, एप्पल में किस चीज का साउंड आ रहा है, ए का, और ए का साउंड यानी कि ई का साउंड इंग्लिश में समझे तो, और अ से अह के बीच में तो क्या आएगा यहाँ पे, एन, ठीक है। उसी तरीके से यूनिट में आ जाए तो इसकी क्या साउंड आ रही है, यूनिट, य की, य यानी कि वाई, तो ये वोवेल तो नहीं है, कॉन्सोनेंट में है, क से ज्ञ के बीच आया तो यहाँ पे क्या आएगा, अ यूनिट।
आई, इसका क्या साउंड है? पहले अक्षर का साउंड पे ध्यान देंगे गाइस, इस चीज को ध्यान दीजिएगा कि पहले अक्षर से मतलब है, उसके बाद जो आ रहा है उससे मतलब नहीं है। इसे हम क्या पढ़ते हैं? आई। तो यहाँ पे क्या आएगा? एन, क्योंकि ये अ साउंड से शुरू हो रहा है। यहाँ से आप देख सकते हैं एन प्लस अ का साउंड। ईयर, ईयर के लिए हम इसे क्या प्रोनाउंस करते हैं? ईयर। तो ई कहाँ आता है? अ से अह के बीच में, और ये कौन सा साउंड है? आई का। तो यहाँ पे भी एन आएगा। और जो ये है इसे ईयर नहीं पढ़ा जाता, इसे ईयर पढ़ा जाता है, ठीक है। तो यहाँ कौन सा साउंड आता है? य का, इसलिए यहाँ पे अ आएगा। अब जैसा कि मैंने यहाँ बिग एप्पल लिख रखा है, यहाँ आपने पढ़ा एन एप्पल, लेकिन वही एप्पल यहाँ भी है, लेकिन उसके पहले एक वर्ड आ गया बिग। तो ये नहीं है कि अगर एप्पल के बारे में हम बता रहे हैं तो हम एन का ही जिक्र करेंगे। अगर उसके पहले कोई वर्ड आ गया, उसका जो पहले अक्षर का साउंड है वो अगर वोवेल से नहीं है तो हम ए का यूज करेंगे, अ बिग एप्पल, ठीक है। यहाँ हम एन का यूज नहीं करेंगे क्योंकि जो इसके जस्ट बाद वर्ड आता है हमें उसके पहले अक्षर के साउंड से मतलब होता है, उससे मतलब नहीं होता जिसके बारे में बात कर रहे हैं। जस्ट इसके बाद जो वर्ड आएगा उस पर ध्यान देंगे। तो भले यहाँ एप्पल है, हमें मतलब इसके साउंड से है, अ बिग एप्पल, और अगर एप्पल के डायरेक्ट पहले आया तो एन एप्पल। ये फर्क है ए और एन का। तो ए एन की मीनिंग सेम है, केवल और केवल इसी का फर्क है कि उसके बाद जो वर्ड आता है उसके पहले अक्षर की ध्वनि यानी कि साउंड वोवेल है या कॉन्सोनेंट की है। अगर वोवेल की है तो एन, कॉन्सोनेंट की है तो ए। अब बात कर लेते हैं द के बारे में। द की जो मैं बात कर रही थी आपसे कि इसकी प्रोनाउंसिएशन में एक फर्क आता है कि द प्रोनाउंस करें या दी, दोनों ही प्रोनाउंसिएशंस ठीक हैं। उसकी भी कंडीशन कुछ यही है जो a an में फर्क है। तो गाइस बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, जो रूल एन के साथ लागू होता है वो सेम रूल दी के साथ लागू होता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे मैंने लिख दिया द, ठीक है, यहाँ इसकी प्रोनाउंसिएशन होगी द, क्योंकि इसके बाद जो वर्ड है उसके पहले लेटर का साउंड व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, तो ये the pronounce होगा। लेकिन अगर इसके बाद वाला वर्ड, मान लीजिए यहाँ पे मैं द लगा दूं, ठीक है, तो यहाँ पे इसे हम दी प्रोनाउंस करेंगे और यहाँ पे इसे द प्रोनाउंस करेंगे। उसके पीछे का रीजन यही है, जब हम द उस वर्ड के पहले लिखते हैं जिसकी शुरुआत में कौन सी आवाज आती है, वोवेल की, यानी कि स्वर की, तब हम जैसे एन लगाते थे वैसे दी प्रोनाउंस करेंगे, ठीक है। और जब उसके बाद आने वाले वर्ड की जो प्रोनाउंसिएशन होगी ना पहले अक्षर की, वो कॉन्सोनेंट होगी, यानी कि व्यंजन A E I O U जैसा साउंड नहीं आएगा, तब हम इसे द प्रोनाउंस करेंगे। ये बेसिक डिफरेंस है द और दी के बीच का। तो जैसा कि आप मूवीज में सुनते हैं लास्ट में लिखा होता है ये इसे प्रोनाउंस करते हैं दी एंड, इसे दी एंड प्रोनाउंस करते हैं। ये है दी एप्पल, ये है the big Apple. अब आपने ये डिफरेंस तो समझ लिया कि द और दी में क्या फर्क है, ए और एन में क्या फर्क है। अब ए एन और द में क्या फर्क है, कहाँ पे ए का यूज करना है, कहाँ पे एन का, कहाँ पे द का। क्योंकि आपने देखा मैंने एन एप्पल भी बोल दिया, अब दी एप्पल भी बोल दिया, तो क्या फर्क है, कैसे क्या यूज करना है गाइस, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, आपको अब इसके बारे में पता चलने वाला है। तो गाइस एक अच्छा सा एग्जाम्पल देती हूँ, आप एक ही एग्जाम्पल में सब कुछ समझ जाएंगे। अगर मैं बोलती हूँ I saw a man, मैंने एक आदमी को देखा, I saw a man, तो अ मैंने क्यों यूज किया, मैंने I saw the man क्यों नहीं बोला? इसके पीछे का रीजन ये है कि मैं किसी भी आम इंसान की बात कर रही हूँ, मैंने एक आदमी को देखा, किसी खास की बात नहीं कर रही हूँ। आप ऐसे याद रखिए, ए से आम आप बोल सकते हैं, है ना, आम। तो जब भी हम किसी आम व्यक्ति की बात कर रहे हैं, आम वस्तु की बात कर रहे हैं, कोई स्पेसिफिक पर्सन, किसी स्पेसिफिक थिंग की बात नहीं कर रहे हैं, तो ए या फिर एन का यूज करते हैं, ठीक है। So for non specific things और पर्सन भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, we use ए और एन, ठीक है। एंड फॉर स्पेसिफिक, ध्यान दीजिएगा, अगर कोई खास है तब हम यूज करेंगे द का, या कह लीजिए दी का। प्रोनाउंसिएशन आप समझ चुके हैं। तो अगर नॉन स्पेसिफिक है तो ए या एन आएगा, स्पेसिफिक है तो द आएगा। मैंने कहा I saw a man, मैंने एक आदमी को देखा, तो ये कोई भी आम आदमी था, अभी मैंने इसके बारे में बताया ही नहीं आपको, तो आपको तो पता है कि ये आम आदमी, आपको इस बारे में नहीं पता। अब मैंने इस बारे में बता दिया, I saw a man, एक मैन की बात कर दी आपसे। अब अगर मैं अगली लाइन बोलूंगी तो मैं बोलूंगी the man was crying. तो यहाँ क्या हमने द का यूज क्यों कर लिया, क्योंकि मैं इसकी बात कर चुकी, अब ये आम नहीं रह गया, ये खास हो गया। मैं जिस आदमी को मैंने देखा था, आपको मैंने बताया, पहली बार बताया तो ये आम आदमी था, अ का यूज किया मैंने। जब उसी की बात आगे कंटिन्यू की, that means उसी पर्टिकुलर मैन की बात कर रही हूँ, तब हमने द का यूज कर लिया। The man was crying, मैंने एक आदमी को देखा, वो आदमी रो रहा था। तो यहाँ पे द का यूज इसलिए हुआ क्योंकि अब हम उसकी बात कर चुके, अब वो खास हो गया।
ये सबसे बड़ा डिफरेंस है और यहीं से आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जानी चाहिए। जब भी हम किसी पर्टिकुलर चीज़ की बात करते हैं तब यूज़ करते हैं द का, और जब हम किसी भी चीज़ की बात करते हैं तब हम यूज़ करते हैं ए या फिर एन का। इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल देती हूँ कि I eat an apple every day, मैं हर रोज़ एक सेब खाती हूँ। तो किसी पर्टिकुलर सेब की बात नहीं कर रही हूँ, I eat an apple, कोई भी एप्पल हो सकता है, मैं खाती हूँ एवरी डे, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ कि मैंने जो कल सेब खाया था वो खट्टा था, तो जो सेब मैंने कल खाया था, तो किसी स्पेसिफिक सेब की बात की जो कल खाया था, तो क्या बोलूंगी? The apple I ate yesterday was sour, ठीक है। तो यहाँ पे हमने दी का यूज किया क्योंकि मैं किसी पर्टिकुलर सेब की बात कर रही हूँ। तो टोटल मैं ये आपको बता सकती हूँ कि जब भी आप जिससे बात कर रहे हैं उस सामने वाले को ये नहीं पता कि आप किस चीज़ की बात कर रहे हैं, किसी भी आम चीज़ की आप बात कर रहे हैं, आम पर्सन की बात कर रहे हैं, तो आप a an का यूज़ करेंगे। और अगर सामने वाले को या तो आप खुद से डिफाइन कर रहे हैं तब आप द का यूज़ करेंगे, या तो सामने वाले को पता हो। इसीलिए a an को इनडेफिनिट article कहते हैं, इनडेफिनिट article, ठीक है। और द को क्या बोलते हैं? डेफिनेट article, यानी कि ये निश्चित चीज के लिए यूज होता है और वो अनिश्चित के लिए। साथ ही साथ एक चीज का और गौर कीजिएगा कि क्योंकि a an का मतलब क्या होता है? एक, तो ये केवल और केवल काउंटेबल नाउन्स के पहले आ सकते हैं, ठीक है, केवल काउंटेबल नाउन्स के पहले, जिन्हें कि गिना जा सकता है। और द क्या है? काउंटेबल और अनकाउंटेबल, जिन्हें गिना जा सकता है, जिन्हें नहीं गिना जा सकता, दोनों के पहले आ सकता है। सो काउंटेबल प्लस अनकाउंटेबल दोनों में ही यूज होता है। और एक चीज और, क्योंकि एक है तो आप ये चीजें साफ हैं कि ये सिंगुलर के साथ ही यूज होगा, क्योंकि ये एक ही संख्या को बता रहा है, और ये प्लूरल के साथ या फिर सिंगुलर के साथ, सबके साथ यूज हो सकता है। ये हो गया बेसिक डिफरेंस। अब मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ कि अगर आता है 1 रुपी नोट, तो यहाँ पे ए आएगा या फिर एन आएगा? इसका जवाब आपको देना है। कमेंट में इसका जवाब आप ज़रूर लिखिए। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको इसमें अभी भी कुछ डाउट रह गया हो तो वीडियो को दोबारा देख लें। वैसे I am sure कि आपको कोई भी डाउट नहीं रह गया होगा।
एक बार समराइज कर लेते हैं। ए एन और द articles कहलाते हैं। ए एन को इनडेफिनिट article कहते हैं, द को डेफिनिट article कहते हैं। क्योंकि इसकी मीनिंग एक है इसलिए ये काउंटेबल नाउन्स के पहले ही आ सकता है, वो भी सिंगुलर नाउन्स के पहले। और the countable हो या अनकाउंटेबल नाउन हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, सबके पहले आ सकता है। ए एन का यूज हम कब करते हैं? जब किसी भी आम व्यक्ति या वस्तु की बात करते हैं। और द का यूज हम तब करते हैं जब हम किसी स्पेसिफिक व्यक्ति वस्तु यानी कि किसी खास व्यक्ति या वस्तु की बात करते हैं, या फिर जिससे हम बात कर रहे हैं उसको उस बारे में पता हो, या फिर हम अपनी ही बात में उसका जिक्र पहले कर चुके हैं। अगर चैनल पर नए हो और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अभी तक वीडियो लाइक नहीं की, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करें। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। टिल then आप रहिए खुश और करते रहिए अपनी इंग्लिश की प्रैक्टिस। Bye bye.